गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा टॉपिक है अडिमिस्टेशन जो की हमारे हिस्ट्री के चैप्टर द अर्ली किंग्टम से है इसमें हम लोग जानेंगे कि प्रशासन के कितने लेवल्स थे यह एक किंग जो है वो उसके दोरा आकेले पूरे सामराज पर के लोग और और को देखना एडिमिस्टेशन को देखना पॉसिबल नहीं था इसलिए जो पूरा का पूरा किंग्डम जो था जो की किंग केंडर में था वो कई पार्ट्स में बटा हुआ था किंग्डम्स कई छोटे छोटे पार्ट्स में बटे वे थे इनको भुक्ति कहा जाता था और इसकी अड्मिस्टेशन की जिम्मेदारी वहां की गवर्नर की थी गवर्नर लो एन ओल्डर और रेवेन्यू कलेक्शन्स सारी चीज़ों को मॉनिटर करता था भुक्ति को फर्दर डिवाइड किया गया था विशय में और विशय विशय पती के अंडर में थे यानि वहां का अड्मिस्टेशन के लिए जिम्मेदार विशय पती थे विशय जो थे वो उनके जो फर्दर स्मॉलर उनिट्स थे उनको ग्राम कहते हैं इनी विलेज गाओं और इसके जो हैड्मेन होते थे इनी लो एन ओर और अड्मिस्टेशन के लिए जिम्मिदार होते थे उनको ग्राम पती ग्राम पती कहते थे अब हम लोग अब हम लोग आ जाते हैं सोसल लाइफ में क्योंकि वर्ना सिस्टम की सुरुवात हो चुकी थी ब्राह्मन और शत्रिय ब्राह्मन और राजबोस यह इस सोसाइटी में टॉप लेवल पे थे और जारतर प्रिबलेज इन्हीं को हासिल था हलंकी वैश जिनमें ट्रेडर्स, मर्चेंट्स, फार्मर्स इंक्लूडेट थे इनका भी बहुत ही महत्पून योगदान रहता था सोसल लाइफ में लेकिन धीरे-धीरे महिलाओं का जो पोजिशन था वो डिकलाइन होने लगा यानि पहले महिलाओं को जो अधिकार दिये गये थे वो धीरे-धीरे उनसे कम होने लगे उनके अधिकार सती प्रथा जिसमें महिला को जिसकी प्ती की मित्ती हो जाती थी उसके साथ ही जला दिया जाता था ये भी उस से उस दौर में होता था साथ में बाल विवा का प्रचलन भी था बाल विवा के साथ साथ बहुँ विवाप्र था यानि पॉलीगेमी ये भी बहुती आम बात थी तो ओवरॉल देखा जाए तो सोसल लाइप में महिलाओं की स्थिति काफी ज़्यादा बद्द थी एकनॉमी की बात करें एकनॉमी में एगरिकल्चर मेन अक्टिपेशन था मुखे पेशा था जारतर लोग खेती किया करते थे लेकिन इसके साथ साथ में भारत दुस्य दिश्योक्षाथ में वेपार भी किया कर रहा था भारत से मसाले कपड़े कीमती बद्थर बड़ी मात्रा में वी डिशों में निरियात किय जाते थे एक्सपॉर्ट किय जाते थे असाथ ही भारत में घोडे कीमती धातू वाइंस इस तरह की बहुत सारी चीजे हम लोग वी nggak बुदेश उसे भी मंगाय करते थे